हैभ गाइस फेल्कम बेक इन नीव वीडियो तो हमारी बीव फीप सेमेस्टर में चल रहेती सब्जेक्ट मेरीिचल केमिस्ट्रीच selling हमारी चल रहेती항 यूनिट नंबर वन Самी हमने हमने अंति सब्सक्राइब तो हमारी है ट्रग आती थी फर्स जनरेशन और सेक्ड जनरेशन में हमारी यहां तक की ड्रग कंप्लीट हो चुकी है और आज बात करेंगें सेक्ड जनरेशन के बारे में सेक्ग जनरेशन हें चड़ जनरेशन हक्यें यहांकि motor. यह 4 ट्रग हमारी सेक्ड जनरेशन में आती है यह marked में सेक्ड लेजर में तो आज आज मंत्वम हमें लिदीजर है को ट्रग कर देंगे में 2 और रख PICE चुक। एक तो अपको है तो एक बार जरूर से देखके आना जब ही आपके यह समझ में आएगा H1 second generation वाला ठीक है first generation में हमारे क्या होता था simply वो हमारे होते थे lipid soluble यानि कि वो easily BBB यानि कि blood brain barrier को cross कर जाते थे and वहां पर CNS पर action करके CNS को depress कर देते थे जिससे हमारा cause होता था sedation बट इसमें क्या होगा second generation ड्रग में यह हमारी होंगी hydrophilic यह हमारी BBB को cross ही नहीं कर पाएंगी जिससे हमारा CNS जोगव डिप्रेस नहीं होगा तो यह second generation जो ड्रग है वो आजकल जमाने में ज्यादा यूज आने रगी हैं क्यों क्योंकि माल लीजिए आप कुछ काम कर रहे हैं हैं और आपके कुछ allergy eating यह हुआ तो आप एंटी एंटी हिस्टामेरिक ड्रग्स लेंगे अब आप सोचिए अगर आपको ऐसी एंटी हिस्टामेरिक तो second generation drug वही है कि अगर आपको इचिंग हो रही है एलर्जी हो आप उसको ले रहे हो बट आपको नींद नहीं आ रही है तो वही आया है हमारी second generation drug अब इसको समझते हैं पहले समझते हैं कुछ बार फर्जनेशन मेजर साइड एफ्ट फर्जनेशन एंटागोनिस वासेटेशन वही बात है जो मैंने बता ही फर्जनेशन ड्रग हमारी इसली सिटेशन कोस करती है क्योंकि वह हमारे बीबीब को क्रोस कर जाती है तिक है बट सेथे नाट यहनिकि हमारे कोई भी सिटेटिव इसलेक्टिवली बाइंड और पैरिफेर prima है ओते हैं उससी पर पर जाकर बाइंड होते हैं and not binding CNS H1 receptor because they are hydrophilic in nature मतलब यह जो हमाई CNS में H1 receptor होते हैं वहाँ पर जाकर बाइंड नहीं होते हैं क्यों क्योंकि यह ड्रग होते हैं वहीं hydrophilic and CNS में वहीं ड्रग जा सकते हैं क्योंकि होते हैं लिपोफिलिक ओके एंड इसका mode of action है mode of action इस सेम एस फर्स्ट जनरेशन H1 antagonist यानकि इनका सेम mode of action है फर्स्ट जनरेशन H1 antagonist वहाँ पर हमने बहुत ज्यादा इसको mode of action को अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक पर उसको जरूर से पढ़के आना ठीक है जब ही आपको यह सेकंड जनरेशन का भी mechanism of action समझ में आएगा function and effect इसका सेम हो जाएगा फर्स्ट जनरेशन H1 antagonist की तरह ठीक है अब बात कर लेते हम drugs की drugs कुण सी है हमारी इसमें यह स्ट में जोल लोराटेडिल शित्राजिल लीवोसित्राजिल यह चार्ड रग है चार्ड रग के हमारा structure mode of action and uses देख लेते हैं तो फर्स्ट है हमारा S T में जोल तो S T में जोल structure आपके सामने है देख लो ठीक है और इसके बात करते हैं mode of action and uses के बाते हैं mode of action वही हो जाएगा it is selective H1 receptor antagonist यानि की H1 receptor antagonist है and uses का treat allergic condition like runny nose, watery eye, skin condition but it cause erythymia irregular heart beat मतलब क्या है यह हमारी allergy condition यानि की allergy को तो treat कर रही है बट erythymia भी cause कर रही है erythymia का है हमारा irregular heart beat इसी कारण से हम इस drug को नहीं लेते हैं इस drug को नहीं प्रिफर करते हैं and इसका mechanism of action आपको briefly में समझना है तो previous वीडियो में जाकर देख सकते हैं H1 antagonist में first generation वाले वीडियो में हमने बिल्कुल बहुत अच्छे से समझाए है इसी ड्रग की तरह सिट्राजीन का इस्ट्रक्चर देख लिए mode of action वह यह बिलोग करेगा H1 receptor को एंड यूजर हमारे सेम हो जाएंगे यूज क्या मतलब यूज होते हैं क्या करें आन्टिस्टरमेंश्ट का siya है यह i सब को यह हमारी यूस होते हैं सारी ड्रग के यह यूद है लास्ट रहा हमारी लीवो सिट्राजी लीवोसित्राजी इस्ट्रक्चर यह तो mechanism of action uses same हो जाएंगे ठीक है इसका mechanism of action गाइस बहुत अच्छे से हमने समझाया है previous यारी की पीछली वाली वीडियो में जो कि हमारा first generation H1 antagonist ठीक है एक बार जरूर से मेरे कहने से watch out कर लेना उसको भी next बात करते हैं हमाई third category जोती है हमारी mass cell stabilizer यह हमारी medicam में नहीं दिवी बट हमको इसको पढ़ना होगा pharmacology में तो हम pharmacology को भी यहां साथ साथ cover कराकर चल रहे हैं तो mass cell stabilizer नाम से समझ में आ रहा है न mass cell हम इस्टेबलाईज कर देंगे आपको पता है hist Bak हमारा है नहीं इस्टे पशिपलाईज कर देंगे चयुक्द हम माससे चुरह माससा चुक्ते आपको हमाई drug mass cell को इतना इस्टेबलाइज कर देती हैं ताकि उनमे ग्रेनुलेशन हो ही ना और इनिविट हो जाए रिलीज ओफ हिस्टामी अल्सो इनिविट अदर इनिविट अधर इनिविटरी मीडियेटर्स लाग प्रोस्टागलेंटरी मीडियेटर्स जो होते हैं इनिविट करती है एक ही ड्रग है इसकी वह है क्रोमोईलन सोडियम तो इस्ट्रक्चर यह आपके समने इनिविटिन तक डी ग्रेनुलेशन अफ मास्सल सो हिस्टमीन केंनोट रिलीज यह यह की डी ग्रेनुलेशन करता है मास्सल की वह फटी ना पाई क्यों हमाइक मास्सल जो होती है वह फटी ना पाई और यूजिज़ इसका हो जाएंगे इन अस्तमा में एन ब्रोंको इसपाज में आईड्रॉप यूज़ फॉर कंजेक्टिविटी और इस ड्रक का हमारे आईड्रॉप भी आता है जो कि हमारे कंजेक्टिविटी में यूज होता है नेजल सोलिशन यूज़ वा ट्रीट तो हमारे यहां पर कंप्लिट होते हैน यह क्रो मोयलन तक यान अब बात करते हैं हम एस टुंट्विट के बारे में आद या söyle पार है हैं उनपर जाकर बाइंड होगी और उनको ब्लॉक कर देंगी तो हमारे is всего मक में ही जो कर दो आचरे ईसेप्टर वहाँ पर धेन्ट होते हैं और बाइब्लॉक्टिंग एक्ष्ट्रेसद्र को रिलोक कर देंगी तो एसको हमको प्रिख्ष्टिय!」 को वो डिक्रीद हो जाएगा एस्टू एंटागोनिस्ट और नोन एज गैस्टिक एस्टिक एस्टिक इनिविटर भी कहते हैं एक्जाम्पल देख लेजें रैनिटिदीन सेमेटिदीन फोमेटिदीन अब इसका हमको सार भी देखना पड़ेगा क्योंकि एक्जाम में बहुत सभst भार पूछा कई आidée सार यज्ष्ट्व एस्ट्ू एंटागोनिस्ट एस्सट्डच्च्र एंटागोनिस्ट आप sharky डैनिकि भुए बाद स्ट्रक्च्च्र एंटागोनिस्ट है WHAT F también Is spinning होगा as to the programmers आर नोट एज एच वन एंटागोनिस्ट एक जैसे नहीं है बहुत अलग अलग है एक होगी हमारी एक होगा हमारा एलकाइल गुरुप जो कि होगा इमीडिया जोल रिंच से कनेक एक होगी हमारी कारवन चैन्ट विद सलफर यान की यह देखे कारवन चैनल बीच में आ रहा है हमारा सलफर सलफर रहना नैसेसरी है ओके आगे सार में बात करेंगे एन फॉर्थ होता यह हमारा नाइट्रोजन गूरू, तो हमारा सार में यही चार्ट पॉइंट पर हमको सार यान कि इस्ट्ट्चर एक्टिविटी रिसे लेशन सिफ देखने हैं, मतल इन चारों के हटने से, इन चारों के बढ़ने से क्या परख पड़ रहा है, हमारे सार में, हमाही ड्रग में, वही हमको हेट्रोसाइकलिक रिंग यानिकि अगर इस हमाई इमीडाजोल रिंग को हम चेंज कर देते हैं किसी अगर हेट्रोसाइकलिक रिंग यान कि फ्यूरेन से थायोजोल से तो हमारी एक बहुत अच्छी पोटेंट ड्रग प्रोडियूज होती है है एक्जामपल जैसे कि हमारा रैनिटी दिन और नेक्स्ट पॉइंट है इफ वी एड़ बेसिक मोईटी लाइक डाय मेथाईल अमीनो मेथाईल और ग्वानिदीन और हेट्रोसाइकलिक रिंग सो एक्टिविटी इंगर हम इस इमीडाजोल रिंग पर कोई भी हम बेसिक आता है एलकाईल ग्रूप पर देखते हैं यहां सब्स्टिविशन इमीडाजोल रिंग फ्यूरें रिंग इस नेसेशरी यानि कि जो हमाई दिंग है उस पर एलकाईल ग्रूप का सब्स्टिविशन बहुत जादा जरूरी है तीक है इस आर इस इकल दो सी एस तरी मिथाईल ग्रूप सो गिप पोटेंट एक्षन एनकि अगर जो हमारा मिथाईल ग्रूप होगा तो हमारी एक बहुत ही जादा बड़िया पोटेंट ड्रग ओक्टेंड होगी जैसे की एक्जाम्पल इसका रैनी टीडिंग थर्ड बात करते हैं कार्वन चैन विद सल्फर इट कंटें यह सल्फर एटम सुट प्रिजेंट इन मिडिल इफ एस एटम इज नेक्ट वह ट्रसाइकल इंग सो एक्टिविटी डिग्रीज यान कि कहने का मतलब क्या है जो हमारा सल्फर होगा वह बीच में होगा कार्वन चैन अगर सल्फर हमारा हेट्रो साइकल रिंग के जस्ट बग सfrede好 होगी टिक लिए फ्राष व सोट्ट बात करते हैं हम नायट्रोजन गरुप आंकोस्तव कर सकते हैं तो में पोटाइंट ड्रक्ट को से जैसे एक्जामपल है फैमोटीडीन वैस हमने इसकी बात कर लिया है सार की है एस्टू एंट्रगोनिस्ट के बारे पढ़ लिया है एंड नेक्स्ट वीडियो में हम इसके देखेंगे के लिए टेक क्या बाइबर